इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Curemite Soap एक्टोपैरासाइटिसाइड नामक दवाओं की एक श्रेणी से संबंध रखता है। It is used to treat scabies, a condition where tiny insects infest and irritate your skin. यह दवा कीटों यानी कि माइट्स और उनके अंडे को मारकर काम करती है। Curemite Soap कैसे और कितनी मात्रा में लेना है, इस बारे में आपके डॉक्टर आपको विस्तार से समझाएंगे। यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप इसे सही तरीके से लें, दवा के साथ आने वाले निर्देशों को पढ़ें। उपयोग करने से पहले आपकी त्वचा साफ, सूखी और ठंडी होनी चाहिए। इस दवा का उपयोग करने के आठ चौदह घंटे बाद आपका पूरा शरीर अच्छी तरह से धोया जाना चाहिए। डॉट कभी कभी स्केबीज यानी कि खाज का इलाज करने के बाद कुछ सप्ताह तक खुजली रह सकता है। यह शायद मृत माइट्स के लिए एलर्जिक प्रतिक्रिया है और इलाज के विफल होने का संकेत नहीं है। सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में जहां दवा लगाई गई है वहां हल्की जलन, चुभन या टिंगलिंग शामिल हैं। आमतौर पर अधिकांश साइड इफेक्ट हल्की तीव्रता के होते हैं तथा हर कोई इनसे प्रभावित नहीं होता है। यदि आपको त्वचा की कोई समस्या है या दवाओं, भोजन या अन्य पदार्थों से एलर्जी है या आपको अस्थमा है तो इसका इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर को बताएं। हालांकि इस दवा को आमतौर पर सुरक्षित माना जाता है, लेकिन अगर आप गर्भवती हैं या स्तनपान करवा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।